ऐसे ही एजुकेशनल वीडियो को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। Okay, now let's start.
Hello friends, कैसे हो आप सब। मैं विकास एक बार फिर आया हूँ कुछ नए टॉपिक के साथ। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel E study with Anil sir में। दोस्तों, आप सभी के लगातार कमेंट्स आ रहे थे कि प्राचीन भारत की तरह मध्यकालीन भारत को भी कवर किया जाए, इसलिए दोस्तों आज से हमने भारत के मध्यकालीन इतिहास को पढ़ाने का फैसला किया है। दोस्तों, मध्यकालीन इतिहास एग्ज़ाम तथा नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, अतः इसकी जानकारी रखना आपके लिए अति आवश्यक है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, मध्यकालीन भारत के कालखंड में अधिकतर शासक मुस्लिम रहे हैं, अतः मध्यकालीन इतिहास पढ़ने से पूर्व आपको इस्लाम के उदय के बारे में ज़रूर जानना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपने आज के टॉपिक को, वो भी बिना किसी देरी के। इस्लाम धर्म, इस्लामिक रिलीजन। इस्लाम धर्म एक एक ईश्वरवादी धर्म है जो अल्लाह की तरफ से अंतिम रसूल और नबी मोहम्मद साहब द्वारा इंसानों तक पहुंचाई गई अंतिम ईश्वरीय किताब कुरान की शिक्षा पर आधारित है। दोस्तों, इस्लाम धर्म एक ऐसा धर्म है जिसकी मान्यता है कि ईश्वर एक होता है और इस्लाम धर्म कुरान की शिक्षा पर आधारित होता है। दोस्तों, इस्लाम धर्म में यह मान्यता है कि कुरान अल्लाह की तरफ से अंतिम नबी मोहम्मद साहब द्वारा इंसानों तक पहुँचाई गई। इस्लाम धर्म का अर्थ होता है अल्लाह को समर्पण, अर्थात एक सच्चा मुसलमान वह होता है जिसने अपने आप को अल्लाह को समर्पित कर दिया हो, यानी इस्लाम में सच्ची आस्था रखने लगा हो, इस्लाम धर्म के नियमों पर चलने लगा हो और जिसका ईमान पुख्ता हो चुका हो। ठीक है दोस्तों, इस्लाम धर्म का आधारभूत सिद्धांत अल्लाह को सर्वशक्तिमान, एकमात्र ईश्वर और जगत का पालक तथा मोहम्मद हजरत को उनका संदेशवाहक या पैगंबर मानना है। दोस्तों, इस्लाम धर्म का जो मेन प्रिंसिपल है वो इस चीज़ पे है कि अल्लाह ही सबसे ज़्यादा सर्वशक्तिमान है। यहाँ पर कोई दूसरी शक्ति नहीं है जो अल्लाह की शक्तियों को टक्कर दे सके। अल्लाह सर्वशक्तिमान है और वही एकमात्र ईश्वर है। मैंने आपको पहले बताया था ना कि इस्लाम धर्म एक ऐसा धर्म है जो एक ईश्वर पर बिलीव करता है, तो अल्लाह ही इनके वो एकमात्र ईश्वर हैं और जगत के पालन करता है। ठीक है दोस्तों, और मोहम्मद हजरत हजरत मोहम्मद साहब क्या हैं, उनके संदेशवाहक हैं या फिर उनके पैगंबर हैं, जिनका काम क्या था, इस्लाम की शिक्षाओं को जनता तक पहुंचाना। ठीक है दोस्तों, तो जो बात मैंने आपको बताई है यही बात उनके कलमे में भी दोहराई जाती है। क्या है उनका कलमा? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी कि अल्लाह एक है, इसके अलावा कोई दूसरी सत्ता नहीं है और मोहम्मद साहब उनके रसूल अर्थात पैगंबर हैं। ठीक है दोस्तों, कोई भी शुभ कार्य करने से पहले मुसलमान यह कलमा ज़रूर पढ़ते हैं। कौन सा कलमा? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। ठीक है दोस्तों, इस्लाम धर्म के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम अपने हर लेक्चर में आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताते हैं जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं, तो इनको आपको ज़रूर याद रखना है। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक मोहम्मद साहब का जन्म सन पाँच सौ सत्तर ए डी में सऊदी अरब के मक्का में हुआ था। पाँच सौ सत्तर ईस्वी में मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था। मोहम्मद साहब कौन है? इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हैं और इनका जन्म कहाँ हुआ था? मक्का में हुआ था, जो कि सऊदी अरब में है। ठीक है दोस्तों, पाँच सौ सत्तर ए डी याद रखना मोहम्मद साहब। इनके पिता का नाम अब्दुल्ला तथा माता का नाम अमीना था। छः वर्ष की उम्र में इनके माता पिता की मृत्यु हो गई, अतः इनका पालन पोषण इनके चाचा तथा चाची ने किया। इनके चाचा का नाम अबू तालिब तथा चाची का नाम फातिमा बिंत असद था। ठीक है, मोहम्मद साहब समय समय पर प्रार्थना करने के लिए हीरा नाम की पर्वत गुफा में जाया करते थे। चालीस वर्ष की उम्र में सन छह सौ दस ईस्वी में इन्हें अल्लाह से अपना पहला इल्हाम यानी कि संदेश प्राप्त हुआ। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मोहम्मद साहब क्या करते थे, हीरा नाम की एक पर्वत गुफा में जाते रहते थे और जब वो चालीस साल के हो गए यानी कि छह सौ दस ईस्वी में, तब उन्हें अल्लाह की तरफ से पहला इल्हाम मिला यानी कि अल्लाह की तरफ से पहला संदेश प्राप्त हुआ। जब मोहम्मद साहब ने अल्लाह से प्राप्त संदेश को अपने शहर की जनता को प्रसारित करना चाहा तो उन्हें अंधविश्वास फैलाने के चक्कर में मक्का की जनता द्वारा डराया धमकाया गया। तो दोस्तों, कोई भी नया काम करना बहुत ही खतरे से खाली नहीं होता है। शुरुआत में बहुत सारी परेशानी की सामना करना पड़ता है हम लोगों को, तो यही चीज़ें मोहम्मद साहब को भी करनी पड़ी। बारह सालों तक उन्होंने बहुत ज़्यादा ट्राई किया कि मक्का में लोगों को इस्लाम धर्म के बारे में बता सकें और जो इन्हों जो इन जो नॉलेज इनको मिली थी अल्लाह की तरफ से वो हर जगह प्रसारित करना चाहते थे, लेकिन वहाँ पर इसका जमकर विरोध हुआ और बारह सालों में इन्होंने अपनी शिक्षाओं को प्रसारित करने में नाकाम रहे। हालात तो ऐसे बन गए थे कि मोहम्मद साहब को मक्का शहर छोड़कर मदीना जाना पड़ा। दोस्तों, ऐसा बोला जाता है कि मोहम्मद हजरत साहब को अंधविश्वास फैलाने के चक्कर में जान से मारने की भी धमकी दी गई थी, तो इसीलिए इन्होंने क्या किया, मक्का से मदीना चले गए। कब गए? सन छह सौ बाईस ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको बताया कि सन छह सौ बाईस यानी कि बारह वर्षों के अपने जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उसके कितने साल के बाद में, बारह साल के बाद मदीना जाना पड़ा। ठीक है दोस्तों, छह सौ दस ईस्वी में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी हीरा नाम की पहाड़ी गुफा में और छह सौ बाईस में मदीना चले गए। मक्का से मदीना जाने वाली इस यात्रा को अरबी भाषा में हिजरा कहा गया। क्या कहा गया दोस्तों? हिजरा। इसी आधार पर सन छह सौ बाईस ईस्वी से हिजरी संवत की स्थापना हुई। तो दोस्तों, जो मक्का से मदीना गए हमारे हज़रत मोहम्मद सन छह सौ बाईस ईस्वी में, तो इस इस चीज़ को, ठीक है, इस यात्रा को क्या बोला गया? हिजरा। और इसी समय से सन छह सौ बाईस ईस्वी से ही हिजरी संवत की स्थापना हुई। तो दोस्तों, आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है कि हिजरी संवत के हिसाब से इस समय कौन सा इस्लामिक ईयर चल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो कमेंट सेक्शन में हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा।
मदीना में उनके बहुत सारे अनुयायी बने, सबने मिलकर इस्लाम को काफ़ी फैलाया। मोहम्मद साहब ने एक मस्जिद का भी निर्माण करवाया जिसका नाम था मस्जिद अल नबवी। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको बताया कि मक्का में तो इनके फॉलोअर नहीं बन पाए, बारह साल तक इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कोशिश किया लेकिन जितने फॉलोअर इनके बनने चाहिए थे उतने नहीं बन पाए। लेकिन मदीना में इनको भरपूर सपोर्ट मिला और इनके बहुत ज़्यादा फॉलोअर बन गए और उन्होंने वहाँ पे एक मस्जिद का भी निर्माण कराया जिसका नाम है मस्जिद अल नबवी। जिस समय इन्होंने मस्जिद का निर्माण करवाया था उस समय तो ये बहुत ही छोटी मस्जिद थी, लेकिन प्रेजेंट टाइम में ये मदीना में बहुत ही बड़ी मस्जिद है, मस्जिद अल नबवी। ठीक है दोस्तों, कुरान इस्लाम की एक पाक किताब है, सबसे पवित्र पुस्तक है इस्लाम धर्म की जिसका नाम है कुरान। ठीक है, मुसलमान मानते हैं कि इसे अल्लाह ने एक फरिश्ते जिसका नाम था जिब्राइल, इसके द्वारा मोहम्मद साहब को सुनाया। इस्लाम धर्म की ये मान्यता है कि कुरान को अल्लाह ने अपने एक फरिश्ता, अल्लाह का एक फरिश्ता था जिसका नाम था जिब्राइल, जिब्राइल के द्वारा मोहम्मद साहब को ये सुनाया। और कहाँ सुनाया? हीरा नाम की पहाड़ी गुफा में। ठीक है दोस्तों, वहाँ पे जाते थे ना, तो वहाँ पे ही इनको जिब्राइल मिले और जिब्राइल को अल्लाह ने भेजा था। ये एक देवदूत थे और जिब्राइल ने ही मोहम्मद साहब को कुरान के बारे में बताया, कुरान की शिक्षाओं के बारे में बताया। कुरान अल्लाह द्वारा भेजी गई अंतिम एवं सर्वोच्च किताब है। ठीक है, कुरान क्या है? अल्लाह द्वारा भेजी गई सबसे ज़्यादा, मतलब अल्लाह द्वारा भेजी गई अंतिम और सबसे सर्वोच्च किताब है। ठीक है दोस्तों, कुरान के अनुसार ईश्वर एक है, वो तो हमने पढ़ ही लिया। प्रत्येक मुस्लिम को दिन में पाँच बार नमाज पढ़ना चाहिए। तो इस्लाम धर्म की शिक्षा में क्या बोला जाता है? कुरान में ये लिखा हुआ है कि प्रत्येक मुस्लिम को दिन में पाँच बार नमाज पढ़ना चाहिए और प्रत्येक मुस्लिम को रमज़ान माह में रोज़े रखने चाहिए। ये भी इस्लाम धर्म में होता है ना, रोज़ा रखते हैं लोग इस्लाम धर्म में। तो बोला गया है कि प्रत्येक मुस्लिम को रमज़ान माह में रोज़े रखने चाहिए, दान करने चाहिए और मुमकिन हो सके तो हज यात्रा भी करनी चाहिए। जो लोग सऊदी अरब में जाते हैं ना मक्का मदीना की यात्रा करने, तो इसको हज यात्रा बोलते हैं। तो अगर मुमकिन हो तो हज यात्रा भी करना चाहिए। ठीक है, इस्लामिक समाज शरीयत के कानून के हिसाब से चलता है जिसमें कुरान की शिक्षाओं का ध्यान रखा गया है। तो दोस्तों, एक ऐसा कानून बनाया गया है इस्लामिक समाज के द्वारा जिसका नाम है शरीयत कानून। तो शरीयत कानून के हिसाब से ही इस्लामिक समाज कार्य करता है और शरीयत में इस बात का खास ध्यान रखा गया है कि कुरान की सारी शिक्षाएं उसमें आ जाएं। ठीक है, कुरान की शिक्षाओं का ध्यान रखा गया है। कुरान के साथ साथ हदीस को भी शरिया कानून में जगह दी गई है। तो कुरान तो है ही है और इसके साथ में हदीस को भी शरिया कानून में जगह दी गई है। ठीक है दोस्तों, कुरान और हदीस शरिया कानून में बहुत ही मेन भूमिका है इन दोनों किताबों की। हदीस क्या है अब आप सोच रहे होंगे। हदीस पैगंबर मोहम्मद साहब के कथनों, कार्यों या आदतों का वर्णन करने वाली विवरण को कहते हैं। ठीक है दोस्तों, सन छह सौ बत्तीस ईस्वी में मोहम्मद साहब के इंतकाल के बाद मुस्लिमों को राजनीतिक तथा धार्मिक नेतृत्व प्रदान करने की जिम्मेदारी मोहम्मद साहब के सबसे नज़दीकी व्यक्तियों को दी गई, जो अंत में खलीफा कहलाए। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये जानना है कि मोहम्मद हजरत की मृत्यु कब हुई? सन छह सौ बत्तीस ईस्वी में, ठीक है। और छह सौ बत्तीस ईस्वी तक जब तक ये थे तब तक तो कोशिश करते थे कि जो भी इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना है इन्हीं के माध्यम से हो, हर जगह पे इस्लाम की शिक्षाओं को फैलाना सब इन्हीं के नेतृत्व में होता था। लेकिन जब इनकी मृत्यु हो गई तो जो मुसलमानों को राजनीतिक तथा धार्मिक नेतृत्व प्रदान करने की जो जिम्मेदारी थी वो मोहम्मद साहब के सबसे नज़दीकी व्यक्तियों को दी गई, ठीक है, जो उनके सबसे करीबी थे। और अभी हम आपको बताएंगे कौन थे उनके करीबी। और यही जो व्यक्ति थे, ठीक है, इनके बाद में मोहम्मद हजरत के बाद में जिन व्यक्तियों के हाथ में इतनी पावर आ गई राजनीतिक और धार्मिक नेतृत्व करने की, वो खलीफा कहलाए। क्या बोला उनको? खलीफा। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, इसके बारे में आपको ज़रूर जानना है। खलीफा अरबी भाषा में ऐसे शासक को कहते हैं जो किसी इस्लामी राज्य पर शरिया कानून से चलने वाली राजकीय व्यवस्था का शासक हो। तो दोस्तों खलीफा किसे कहते हैं? ऐसे शासक को कहते हैं जो इस्लामी राज्य में जहाँ पे शरिया कानून चलता हो वहाँ का वहाँ की राजकीय व्यवस्था का शासक हो। मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद खलीफा एक धार्मिक एवं राजनीतिक पद बन गया। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब तक मोहम्मद साहब थे तब तक तो इन्होंने हर जगह शांति कायम करने की कोशिश की, ठीक है। लेकिन जैसे ही इनकी मृत्यु हो गई, ये जो खलीफा वाला पद आ गया, इसके कारण बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी गई। जैसे आज के समय में होता है ना, लोग पॉलिटिक्स के चक्कर में एक दूसरे की जान ले लेते हैं, तो ऐसे ही आगे चल के खलीफा भी होने वाला था। तो खलीफा जिसके हाथ में होता था वो एक बहुत ही शक्तिशाली हो जाता था, ठीक है दोस्तों। आगे चल के मुस्लिम समुदाय दो आपसी हिस्सों में बट गए। मुस्लिम समुदाय में आपसी मतभेद हो गया, जिसके कारण यह शिया और सुन्नी में बट गए। तो दोस्तों आपको तो पता ही है कि मुस्लिम में शिया और सुन्नी होते हैं, ठीक है। शिया और सुन्नी किस लिए बट गए? यही जो खलीफा वाला आ गया था ना, खलीफा के कारण ही ये आगे चल के शिया और सुन्नी में बट गए। तो अब देखते हैं एक एक करके शिया कौन होते हैं और सुन्नी कौन होते हैं। देखते हैं पहले शिया। शिया अली की शिक्षाओं में विश्वास रखते हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे अली कौन है, तो मैं आपको बता दूं कि अली मोहम्मद पैगंबर, जो पैगंबर मोहम्मद थे उनके दामाद थे। कौन थे? शिया, सॉरी अली उनके दामाद थे। तो शिया अली की शिक्षाओं में विश्वास रखते हैं और उन्हें हजरत मोहम्मद का उत्तराधिकारी मानते हैं, ठीक है। शिया लोगों का मानना है कि अली ही उनके उत्तराधिकारी थे। अली मोहम्मद साहब के दामाद थे। शिया मुस्लिमों का मानना है कि खलीफा का पद सबको नहीं दिया जाना चाहिए या केवल मोहम्मद साहब के रिश्तेदारों को ही देना चाहिए। तो दोस्तों जो लड़ाई हुई है, जिसके कारण लड़ाई होती रहती है शिया और सुन्नी के बीच में, शिया और सुन्नी के बीच में जो कन्फ्लिक्ट है उसका मेन रीज़न ये है। फिर से मैं पढ़ रहा हूँ इस लाइन को, इस लाइन को ध्यान से सुनना, यही सबसे ज़्यादा लड़ाई की जड़ है, ठीक है दोस्तों। इसमें लिखा हुआ है खलीफा का पद केवल उसको दिया जाना चाहिए जो पैगंबर मोहम्मद का रिश्तेदार हो।
तो अब देखिए ये बात लिखी हुई है यहाँ पे, खलीफा का पद आप ऐसे नहीं किसी को भी बांट दें। शिया लोगों का मानना है, शिया मुस्लिमों का, कि खलीफा का पद आप सबको नहीं दे सकते, यह केवल उनको देना है जो पैगंबर मोहम्मद का बहुत ही करीबी रिश्तेदार हो। अब सुन्नी का क्या मानना है दोस्तों, ये भी देखते हैं। सुन्नी मुसलमान वो मुसलमान होते हैं जो सुन्ना में विश्वास रखते हैं। सुन्ना क्या है? सुन्ना मोहम्मद साहब के कथनों और कार्यों का विवरण है। ठीक है, सुन्ना क्या है? मोहम्मद साहब के कथनों और कार्यों का विवरण है। सुन्नी मुस्लिमों का मानना है कि पैगंबर मोहम्मद का कोई भी उपयुक्त अनुयायी खलीफा बन सकता है। सुन्नी का मानना है कि भाई जिसके अंदर टैलेंट है, ठीक है, जो ऐसा ऐसा मुसलमान जो मोहम्मद साहब की शिक्षाओं को अच्छे से हर जगह प्रसारित कर सकता है, हर वो इंसान काबिलियत रखता है खलीफा बनने का। ठीक है, तो अब आप समझ गए होंगे कि शिया और सुन्नी में जो कन्फ्लिक्ट होता रहता है वो क्यों होता रहता है। शिया का मानना है कि खलीफा का पद सबको नहीं दिया जाना चाहिए या केवल पैगंबर हजरत मोहम्मद के करीबी रिश्तेदारों को दिया जाना चाहिए, जबकि सुन्नी का मानना है कि पैगंबर मोहम्मद का कोई भी उपयुक्त अनुयायी खलीफा बन सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आप अब डिसाइड कर सकते हैं कि दोनों में कौन सही है कौन गलत। अब एक चीज़ मैं आपको और फैक्ट बता दूँ यहाँ पे, सुन्नी मुस्लिमों की संख्या अस्सी टू नब्बे परसेंट है। ठीक है दोस्तों, सुन्नी मुसलमान कितने हैं पूरे जितने भी इस्लामिक कंट्री हैं उनमें सबको मिला लें तो सुन्नी मुस्लिम अस्सी से नब्बे प्रतिशत हैं। मतलब अस्सी से नब्बे प्रतिशत वो लोग वो हैं जो मानते हैं कि पैगंबर मोहम्मद का कोई भी उपयुक्त अनुयायी खलीफा बन सकता है। और शिया की संख्या कितनी है? मात्र दस से बीस प्रतिशत तक है। ठीक है दोस्तों, तो शिया मुस्लिम कितने ज़्यादा कम है संख्या में, सुन्नी बहुत ज़्यादा हैं। तो अब हम आते हैं खलीफा। अभी हम खलीफा खलीफा देख रहे हैं ना, खलीफा क्या है? ठीक है, खलीफा एक अरबी शब्द है जिसे अंग्रेजी में कैलिफ कहा जाता है। ठीक है, खलीफा एक अरबी शब्द है जिसको अंग्रेजी में कैलिफ कहा जाता है। खलीफा मुसलमानों का वह धार्मिक शासक या सुल्तान होता है जिसका काम पूरे विश्व के, ठीक है, पूरे विश्व में इस्लाम को फैलाना। दूसरे शब्दों में इनका कार्य इस्लाम की ऐसी हुकूमत कायम करना जिससे इस्लामिक यानी शरिया कानून चले और जिसमें इस्लाम के अलावा किसी और धर्म की इजाज़त ना हो। तो खलीफा का ये भी काम होता था कि अपने पूरे इस्लाम धर्म को हर जगह पे फैला दे और इस्लाम के अलावा कोई दूसरा धर्म फॉलो करने की इजाज़त ही नहीं होनी चाहिए। ये मेन काम होता था खलीफा का। ठीक है, प्रचार प्रसार तो सभी करते हैं ना अपने धर्मों की, तो प्रचार प्रसार करने और करवाने का जो जिम्मेदारी दी गई वो खलीफा को दी गई। जितने राज्य पर खलीफा राज करता था उसे कैलिफेट कहा जाता था। ठीक है, कैलिफेट को अरबी भाषा में खिलाफा कहते हैं। तो आपसे अगर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि खिलाफा क्या होता है तो आपको जान जाना है कि खिलाफा मतलब कैलिफेट, और कैलिफेट उस पोर्शन को कहते हैं जहां पर खलीफा राज कर रहा होता है। ठीक है दोस्तों, तो I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। खलीफा एक टाइप का सुल्तान आप मान लो, और जिसका काम होता था कि जो भी मुस्लिम कंट्रीज़ हैं या मुस्लिम एरिया है जहाँ पे वो राज कर रहा होता है, वो हो गया, वो जो बंदा हो गया उससे बोला खलीफा। और जिस जितने पोर्शन पे राज कर रहा होता है उसको बोलते हैं खिलाफा। खिलाफा को इंग्लिश में कैलिफेट भी कहते हैं।
ठीक है, खलीफा यानी इस्लामिक सुल्तान, खिलाफा यानी इस्लामिक राज्य, बहुत ईजी है। अब देखते हैं इसका पॉइंट। इस्लाम जगत में खलीफा पद उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी तक रहा, तो खलीफा बाद में ख़त्म हो गया। ठीक है, खलीफा जो था ये केवल उन्नीस सौ चौबीस तक था। उन्नीस सौ चौबीस में एक तुर्की शासक थे जिनका नाम था मुस्तफ़ा कमाल पाशा। तो मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने ये जो था ना खलीफा, इसको ख़त्म कर दिया। तो दोस्तों आपने यहाँ पर देखा कि खलीफा एक राजा की भांति या अगर कहें तो उससे भी ज़्यादा पावरफुल पोस्ट था। और दोस्तों आपको तो पता ही है कि सत्ता का नशा कैसा होता है। सत्ता पाते ही राज्य विस्तार की लालसा का भाव मन में आना आम हो जाता है और ऐसा ही हुआ इन खलीफाओं के साथ में। बहुत सारे खलीफा थे जिन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे काम किए, इस्लाम धर्म की शिक्षाओं को हर जगह फैलाया। लेकिन कुछ खलीफा ऐसे थे जो इस्लाम धर्म को फैलाने की आड़ में दूसरे राज्यों पर आक्रमण करना, कत्ल करना तथा लूटना शुरू कर दिए और कोई भी देश इनसे अछूता ना रहा और हमारे भारत की भूमि पर भी इनका असर बहुत ही साफ देखने को मिला। अपने आप को मुस्लिम कहने वाले अरबों और तुर्कों के लोगों ने भारत पर बहुत आक्रमण किए, उन्हें बहुत लूटा और कत्ले आम मचा दिया, यहाँ के मंदिरों को तोड़ दिया, धार्मिक आस्था का गला दबा दिया। तो दोस्तों आपको अब समझ में आ गया होगा कि मैंने आपको मध्यकालीन इतिहास पढ़ाने से पहले इस्लाम धर्म के उदय के बारे में क्यों बताया। खलीफा तथा कैलिफेट भी आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया है तो कंग्रेचुलेशंस फ्रेंड, अब आप मध्यकालीन भारत पढ़ने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं। तो दोस्तों यहीं पर हम अब आज की अपनी वीडियो समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे भारत पर अरबों का आक्रमण। तो दोस्तों जाने से पहले हमारे इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। अगली वीडियो आने तक ऐसे ही पढ़ते रहिए और सीखते रहिए। जय हिंद।